आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE. खबरों की शुरुआत से पहले एक नजर आज के Headline पर। अगवा बच्चा मध्यप्रदेश में पिता के घर मिला। शांतिनगर इलाके में अपने तीन वर्षीय बेटे मोहम्मद हुसैन को अगवा करके ले जाने वाले पिता अब्दुल अलीम मोहम्मद नईम परियानी खंडवा मध्य प्रदेश निवासी के घर से पुलिस ने कब्जे में लिया है। वरिष्ठ थानेदार सुनील चौहान के अनुसार पुलिस बच्चे को लेकर नागपुर रवाना हो गई है। देर रात तक संभवतः नागपुर पहुंचेगी। बच्चे के पिता का कोई सुराग नहीं मिल पाया है। पिता बेटे को नागपुर से लेके पिता बेटे को नागपुर से ले जाने के बाद अपने घर में छोड़कर फरार हो गया। मोहम्मद हुसैन की मां अक्सा ने शांतिनगर थाने में बेटे के अपहरण की शिकायत भी दर्ज की है। शिकायत में मां ने बताया था कि जब वह बेटे को स्कूल छोड़ने जा रही थी तब पिता कार से अपहरण करके बच्चे को मध्य प्रदेश ले गया है। पुलिस का मा, पुलिस का मानना है कि पति पत्नी के विवाद में बेटे को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। घटना सोमवार की सुबह शांतिनगर में जैन मंदिर के पास महाड़ा कॉलोनी के समीप घटी थी। अगली खबर, रिहायशी इलाके में आए दिन चले आ रहे हैं तेंदुए, दहशत का माहौल। गोरेवाड़ा के रिहायशी इलाके में तेंदुआ दिखना नई बात नहीं है। इससे पहले भी तीन बार यहां तेंदुआ देखा गया है, लेकिन वन विभाग की ओर से कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किया जा रहा, जिसके कारण लोगों की जान पर खतरा मंडरा रहा है। सोमवार की रात को भी गोरेवाड़ा इलाके में तेंदुआ दिखने से निवासियों में दहशत फैली हुई है। तेंदुआ बाउंड्री वॉल पर बैठा दिखाई दिया। गोरेवाड़ा इलाके में पीतेसुर रोड पर नटराज सोसाइटी और माधवनगर के पास रात करीब दस बजे तेंदुआ एक बाउंड्री वॉल पर बैठा दिखाई दिया। हालांकि कुछ देर दीवार पर बैठने के बाद तेंदुआ वापस वन क्षेत्र में लौट गया। तेंदुए को देखे जाने की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई, लेकिन इससे आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों में दहशत फैल गई है। गोरेवाड़ा आरक्षित वन की सीमा दीवार के पास कुछ लोगों का रहना है, जहां तेंदुए को कई बार देखा गया है। वो आमतौर पर कुत्तों और अन्य मवेशियों का शिकार करने के लिए वहां आ जाता है। इलाके में तेंदुए को देखे जाने की जानकारी मिलने के बाद वन विभाग की एक टीम मौके पर पहुंची, लेकिन कुछ नहीं दिखने पर वह वहां से चली गई। वन विभाग का कहना है कि रात में गश्त शुरू कर दी गई है और निवासियों को अंधेरा होने के बाद घर के अंदर रहने की हिदायत दी गई है। इसी के साथ देश दुनिया की तमाम खबरों के साथ जुड़े रहे और देखते रहे MNS NEWS LIVE. नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.